नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rojgar with Harsh में। दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं मेट्रो रेल की सीधी भर्ती के बारे में। इस भर्ती का दोस्तों नोटिफिकेशन जारी हो चुका है और इस भर्ती के लिए दोस्तों आप इंडिया के सभी राज्यों से अप्लाई कर पाएंगे। दोस्तों आज की भर्ती में सैलरी आपको बहुत ही बढ़िया मिलने वाली है। यदि आप चाहते हैं दोस्तों कि प्रत्येक सरकारी नौकरी की रियल व ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो तो दोस्तों जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों भर्ती की पूरी इन्फॉर्मेशन समझने के लिए वीडियो के अंत तक बने रहेगा। इस वीडियो में दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप सारी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी कि आज की भर्ती में किस किस पोस्ट की भर्ती है, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए और इस भर्ती का लोकेशन क्या है। दोस्तों ये सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इस भर्ती से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो गाइज आगे बढ़ेंगे। जैसे बता दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं मेट्रो रेल की भर्ती के बारे में। आज की भर्ती में सैलरी की बात करें तो सैलरी आपको बहुत ही बढ़िया मिलने वाली है। आपका पे स्केल होगा उन्नीस हज़ार पाँच सौ से लेके एक लाख साठ हज़ार रुपये। आज की भर्ती में दोस्तों जहाँ तक फीस की बात है तो इसमें कैटेगरीज वाइज फीस है आठ सौ छब्बीस रुपये से लेके ग्यारह सौ अस्सी रुपये। फीस का पेमेंट दोस्तों आपको ऑनलाइन मोड से करना है। आज की भर्ती में दोस्तों जहाँ तक सिलेक्शन प्रोसेस की बात है तो इसमें आपका सीबीटी एग्ज़ाम होगा और इसकी डेट्स हैं ग्यारह, बारह तथा चौदह मई दो हज़ार चौबीस को आपका एग्ज़ाम होगा। और इसमें दोस्तों नेगेटिव मार्किंग भी होगी, एक बटा तीन अंक मार्क्स आपका गलत आंसर के लिए काट दिया जाएगा। एग्ज़ाम का ड्यूरेशन होगा दो घंटे का, ठीक है। तो इस भर्ती के लिए आपको ऑनलाइन मोड से अप्लाई करना है। अप्लाई करने के लिए डेट्स हैं बीस मार्च से लेके उन्नीस अप्रैल और आयु सीमा है इसके लिए इक्कीस साल से अट्ठाईस साल। साथ ही साथ आपको कैटेगरीज वाइज आयु सीमा में छूट भी दी जाएगी। जहाँ तक पोस्ट की बात है दोस्तों, इसमें एग्जीक्यूटिव तथा नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट की भर्ती होने जा रही है। इसका डिटेल मैं आपको नोटिफिकेशन से बताने जा रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन, ठीक है। तो पहले बात करेंगे एग्जीक्यूटिव कैटेगरी की जो पोस्टें हैं उनके बारे में बात कर लेते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे पहली वैकेंसी है इसमें असिस्टेंट मैनेजर इलेक्ट्रिकल की। यहाँ पे आप पे स्केल देख सकते हैं, यहाँ पे टोटल वैकेंसी देख सकते हैं। क्वालिफिकेशन दे रखी है बी या बी टेक इन इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में, ठीक है। यहाँ से आप क्वालिफिकेशन देख लीजिएगा। चलिए अब बात करेंगे नेक्स्ट पोस्ट के बारे में। अगली पोस्ट है असिस्टेंट मैनेजर एस एन टी, ठीक है। बी ए बी टेक की क्वालिफिकेशन मांगी गई है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में या इलेक्ट्रॉनिक्स में, ठीक है, या इसके बराबर की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए।
अगली पोस्ट है असिस्टेंट मैनेजर ऑपरेशंस की, बी ए बी टेक की क्वालिफिकेशन है, इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में, ठीक है। अगली पोस्ट है असिस्टेंट मैनेजर आईटी की, इसमें भी मास्टर डिग्री मांगी गई है दोस्तों कंप्यूटर साइंस की। और यहाँ पे अगली पोस्ट है असिस्टेंट मैनेजर अकाउंट्स की, ठीक है, सीए की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। अगली पोस्ट है असिस्टेंट मैनेजर आर्किटेक्ट की, बी आर्क होना चाहिए कैंडिडेट, पाँच साल का कोर्स होना चाहिए, ठीक है। अगली पोस्ट है असिस्टेंट मैनेजर ह्यूमन रिसोर्स की, इसमें full time MBA in HR या पीजीडीएम एचआर मांगी गई है क्वालिफिकेशन। अगली पोस्ट है असिस्टेंट मैनेजर पब्लिक रिलेशन की, मास्टर डिग्री कम्युनिकेशन में मांगी गई है। असिस्टेंट कंपनी सेक्रेटरी की अगली पोस्ट है, इसमें सीएस की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए कैंडिडेट के पास, ठीक है। तो अब बात करेंगे नॉन एग्जीक्यूटिव कैटेगरी की जो पोस्ट है उनके बारे में बात करेंगे। तो इसमें दोस्तों, इसमें पहली पोस्ट है जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की, तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए कैंडिडेट के पास। अगली पोस्ट है जूनियर इंजीनियर एसएनटी की, इसमें भी डिप्लोमा मांगा गया है। अगली पोस्ट है station controller cum train operator की, इसमें भी दोस्तों तीन साल का इंजीनियरिंग डिप्लोमा मांगा गया है। और अगली पोस्ट है अकाउंट्स असिस्टेंट की, बीकॉम होना चाहिए कैंडिडेट, ठीक है। अगली पोस्ट है ऑफिस असिस्टेंट ह्यूमन रिसोर्स की, और इसमें आप यहाँ पे देख सकते हैं तीन साल का या चार साल का ग्रेजुएशन मांगा गया है इसमें दोस्तों। बेसिकली तीन साल का ही ग्रेजुएशन होता है इसमें। और इसमें आप देख सकते हैं आगे डिटेल यहाँ से आप देख सकते हैं, इक्कीस साल से अट्ठाईस साल आयु सीमा सभी पोस्टों के लिए मांगी गई है। अगली पोस्ट है पब्लिक रिलेशन असिस्टेंट की, और इसके लिए भी क्वालिफिकेशन मांगी गई है bachelor degree in mass communication and journalism की, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे, आगे बढ़ेंगे, मेंटेनेंस इलेक्ट्रिकल की अगली पोस्ट है, इसमें आईटीआई की क्वालिफिकेशन मांगी गई है। अगली पोस्ट है मेंटेनर एसएनटी, ये मेंटेनर की पोस्ट है दोस्तों, एसएनटी की आईटीआई की क्वालिफिकेशन है। तो दोस्तों ये सारी पोस्टों के बारे में मैंने आपको बता दिया। यहाँ पे और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, मेन मेन इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बता दी, ठीक है। और चलिए अब बात करेंगे आज की भर्ती के लोकेशन के बारे में। तो दोस्तों आज की भर्ती का लोकेशन है उत्तर प्रदेश मेट्रो।